आज 18 फरवरी को पूरे देश में माहा शिवरात्री का त्योहार मनाय जा रहा है इस दिन लोग शिव और पारवती की भक्ती में लीन नजर आते हैं टीवी और बॉलिवूड इंडस्टी में कई ऐसे सितारे हैं जो भगवान शिव में अपनी आस्तर रखते हैं इनमें से एक हैं अंकिता लोखंडे जो भगवान शिव को बहुत ज़ादा मानती है आज शिवरात्री के मौके पर अंकिता लोखंडे ने अपने एक वीडियो शेर किया है जिसमें सुहागन बने अंकिता लोखंडे भगवान शिव की पूजा अर्चनकरती नजर आ रही है आप भी देखिए वीडियो जो अंकिता लोखंडे ने अपनी सोशल मीडिया हैंडल पर शेर किया है झाल झाल वीडियो में आप देख सकते हैं अंकिता लोखंडे ने महाशिवरात्री के मौके पर अपने आलिशन घर पर पूजा पार्ट किया इसके साथ ही फैमली के साथ भगवान शिफ के मंदिर भी गए आक्टरस ने इंस्टाग्राम एकाउंट पर ये वीडियो शेयर किया वीडियो में आक्टरस को अपनी फैमली के साथ भगवान शिफ के मंदिर जाते हुए और पूजा पार्ट करते हुए फैंस काफे खुश लग रहे हैं मंदिर में भगवान के दर्शन करने के बाद आक्टरस ने अपने घर पर भी पूजा की और जोड़ जलाई इसके साथ युणों ने हाँ जोड़ कर अपने फैंस को भी माहा शिवरात्री की शुप कामनाई दी है वीडियो को शेर करते हुए अंकिता लोखंडे ने क्या प्शन में लिखा सभी को हैपी माहा शिवरात्री ओम नमस्शिवाए लुक की बात करें तो इस मौके पर अक्टरोस ने एकदम सुहागन वाले लुक रखा अंकिता लोखंडे ने इस मौके पर डाक पिंक कलर की बांधनी साड़ी पहनी जस्में अंकिता लोखंडे बेहत खुपसूरत नजर आई उन्होंने भरी-भरी लाल चूडिया में पहनी इसके साथ ये अक्टरोस ने गोल्ड जूल्री और गोल्ड यारिंग्स पहने बालों को खुला रखते हुए मांग में सिंदूर और गले में मंगा सुत्र फ्रॉंट करते हुए अंकिता लोखंडे काफी कुपसूरत नजर आई टीवी की दुनिया में जी टीवी की सीरियल पवित्र रिष्टा से घर-घर में फेमस हुई आक्टरेस अंकिता लोखंडे अपनी आक्टरिंग और खुपसूरती के लिए जाने जाती है आपको बता दे कुछ दिनों पहले अंकिता लोखंडे की प्रेग्नेंसी की खबरे भी सामने आई थी जसके बाद लोग उने उनकी सूशल मीजिया हैंडल पर विश्टक करने लगे थे लेकिन अंकीता लोखंडे ने फाइनली प्रेग्नेंसी की खबरों को लेकर काफी कुछ बाते की हैं और असके साथ ही जो लोग उनकी प्रेग्नेंसी की खबरे उड़ा रहे हैं उनके ओपर भी उन्होंने बहुत कुछ कहा अंकीता लोखंडे जब से विकी जैन के साथ शादी के बंदन में बंदी हैं तब इस एक्टोस के प्रिगनेंट होने की खबरे सुनने को मिल रहे हैं लेकिन इन प्रिगनेंसी रूमर्स पर आस तक अंकीता ने कोई भी बयान नहीं दिया अंकीता लोखंडे ने इन खबरों पर चुपी थोड़ी उन्होंने कहा कि पहले सिर्फ शादी की खबरे हो रही थी फिर प्रिगनेंसी की और फिर तलाक की लेकिन इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता कि मेरे बारे में कोई क्या बोल रहा है अंकीता लोखंडे ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए इंटरव्यू में ये भी कहा कि कुछ लोग बोलेंगे उनका काम ही बोलने का है लोग इस बारे में बात करेंगे लेकिन जब तक वो अच्छी बात करते हैं ठीक है लेकिन जब ये लोग को छुटा सिधा बोलेंगे तब ये सब मेरी जिंदगी पर थोड़ा बुरा सा डालेंगे अगर वो मेरी प्रेगनेंसी के बारे में बात करते हैं तो मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं एक दिन प्रेगनेंट जरूर होंगी और मैं लोगों को ये बात खुद बताऊंगी अंकिता लोखंटे ने इंटरव्यू में पती से मिले सपोर्ट पर भी बात कि और कहा कि वो बहुत समझदार है और सबसे जादा अच्छी बात है कि वो मेरे दोस्त है वो जानते हैं कि मुझे अपना काम कितना पसंद है और हम काम को लेकर डिसकस भी करते हैं अंकिता लोखंटे अक्सर विकी जैन की तारीफ करती ही नज़र आ जाती है फिलाल तो आप अमें कॉमेंट सेक्षिन में आकर बताएं कि अंकिता लोखंटे का ये जो महाशिवरात्री लुक है ये आपको कैसा लगा अगर आपने अभी तक फिल्मी बीट को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजी आप हमारा ये विडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए बॉलीबुट टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्मी बीट